आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello students, question में हमको दिया गया है Find the class marks and class size of the following distribution और हमारा ये distribution दिया गया है क्या? Class interval और ये मेरे सारे के सारे क्या दे रखे है मेरे intervals दे रखे है Right, तो हमें क्या करना है कि class marks find करना है तो उसको find करने के लिए हम क्या करते है कि एक बार मैं अपनी table draw करता हूँ Frequency distribution table तो मैं ये table draw कर रहा हूँ राइट और ये मेरी इस तरह से और और मैं इसको मेट कर देता हूँ राइट तो students मैं इसमें क्या करता हूँ कि सबसे पहला मैं लिखता हूँ क्या कि मेरा मेरे को क्या दे रखा है कि class इंटरवल क्या है और इसके साथ साथ मैं बगल में क्या लेखना चाहूँगा इसके class marks मेरा क्या है राइट दौनों चीज ये चीज तो मेरे को दे रखी और ये चीज मेरे को calculate करनी पड़ेगी और मैं भी इसको क्या करता हूँ एक बार वाक्स में summarize कर देता हूँ ओके तो students मेरा जो class marks होता है वो होता है क्या class marks मेरा होता है upper limit plus का lower limit divided by 2 तो एक तरह से मेरा class interval मेरे को पहला क्या दे रखा है 0 सो 10 इसका upper limit क्या है 10 और lower क्या है 0 तो 10 प्लस 0 मतलब 10 10 divided by 2 मतलब 5 मतलब मेरा class marks हो गया 5 अगला मेरे को दे रखा है 10 से 20 तो इसका मतलब 10 से 20 में अगला 10 से 20 तो मेरा class marks क्या हो गया upper limit plus का lower limit divided by 2 मतलब 30 divided by 2 मतलब 15 again मेरा क्या होगा 20 से 30 की भीच में 30 प्लस 20 50 50 प्लस divided by 2 मतलब 25 यह मेरा 30 से 40 तो यह मेरा हो जाएगा क्या 35 और मेरा यह 40 से 50 तो यह मेरा हो जाएगा क्या 45 राइट तो इस तरह से students मेरे इस distribution के मेरे को सारे की सारे क्या मिल गए class marks मिल गए राइट अब मुझे क्या find करना है मुझे find करना है क्या class size तो मेरा class size होता है upper limit minus lower limit और students यह हर case में same होगी मेरी upper limit क्या है 10 minus का 0 मतलब 10 और इस वाले case में भी देखूंगा तो क्या हो जाएगा 20 minus का 10 equals to 10 तो इस तरह से मेरी जो class size आगी वो क्या आगई 10 और मेरी जो class size आगी वो 10 आगई और मेरी जो class marks आगे वो आगई है और यही मेरे final answers होंगे thank you Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज जी डाउनलोड करें doubt net आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार सुपर